भीगे बाल रखने से हमें जुकाम होता है। क्यों ये तोता जू में आने वाले लोगों को गालियां देता था और इस तोते के साथ जो हुआ वो देखकर आप चौंक जाओगे। और क्यों सारी छोटी बड़ी प्रोडक्ट में मेड इन इंडिया और मेड इन चाइना लिखा होता है। और क्या सच में चॉकलेट खाने से हमारे दांत खराब हो जाते हैं? फैक्ट्स के आंसर जानने के लिए बने रहे वीडियो के एंड तक। फैक्ट नंबर वन, क्या सच में चॉकलेट खाने से दांत खराब होते हैं? देखा जाए तो दांत बैक्टीरिया की वजह से खराब होते हैं और बैक्टीरिया चॉकलेट की वजह से आता है। अगर आप अपने दांतों को गंदा और अनहेल्दी रखते हो तो ही आपका दांत खराब होता है। अगर आप रोज ब्रश करते हो और अपने दांतों को साफ और हेल्दी रखते हो तो आपका दांत कभी खराब नहीं होगा, आप कितनी भी चॉकलेट खाओ। फैक्ट नंबर टू, जब भी आप किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हो तो उसमें से सत्तर प्रतिशत रेस्टोरेंट में आइस बहुत ज़्यादा गंदी होती हैं। ये आइस टॉयलेट से भी ज़्यादा गंदी होती हैं। इसी आइस को हम अपनी ड्रिंक में डालकर पीते हैं और हमें पता ही नहीं होता कि हमारी पेट में कितनी अनहेल्दी चीज़ें जा रही हैं। फैक्ट नंबर थ्री, आपको इस कॉम्पिटिशन में छोटी मोटी गाली देने पर पंद्रह लाख रुपए तक का फाइन देना पड़ सकता है। जब भी नेशनल या इंटरनेशनल गेम चल रहा होता है तो प्लेयर्स गाली देते हैं पर उतना बड़ा इशू नहीं होता, पर विम्बलडन में आप गाली दोगे तो आपको फाइन देना पड़ेगा। वहां जब टेबल टेनिस खेला जाता है तो गाली देने पर पंद्रह लाख रुपए तक का फाइन लिया जाता है। फैक्ट नंबर फोर, जब एक प्लेन लैंड होता है तो वो अपना वन के जी रबर लूज कर देता है। लैंडिंग के टाइम प्लेन का टायर बहुत ज़्यादा गर्म होता है जिसकी वजह से टायर पिघलने लगते हैं। एक बस को इंसानी पूप से चलाया जाता है। यूनाइटेड किंगडम में एक ऐसी बस है जो पूप से चलती है। दरअसल ये बायोगैस से चलती है जिसे एक फ्यूल की तरह इस्तेमाल किया जाता है और बायोगैस कहीं और से नहीं बल्कि इंसानी पूप से बनाया जाता है। नंबर सिक्स, महाराष्ट्र इंडिया में एक ऐसा रेस्टोरेंट है जहाँ खाना खाने पर बुलेट बाइक दी जाती है। पहले आपको प्लेट में नॉनवेज खाना दिया जाएगा और आपको बस एक घंटे में खाना को पूरा खाना है। अगर आपने खाना को पूरा खा लिया तो बाइक और खाना दोनों के पैसे नहीं देने पड़ेंगे। और पहले आप इस थाली को देखिए, लगभग इसमें छह लोगों का खाना एक साथ दिया जाता है। फैक्ट नंबर सेवन, आप नोटिस करना कि पेरिस में आईफिल टावर के बाद इससे बड़ा दूसरा कोई घर या टावर नहीं है। दरअसल पेरिस में एक रूल है जिसकी वजह से कोई भी बिल्डिंग या व्यक्ति छह मंजिल से ज़्यादा अपनी घर को नहीं बना सकता। वो ये रूल है कि पेरिस के लोग चाहते हैं कि सभी के घरों में सनलाइट जा सके। अगर कोई व्यक्ति घर के आगे या पीछे बड़ा घर बनाता है तो सनलाइट दूसरों के घर पर नहीं जा सकेगा और उन्हें रहने में अनकंफर्टेबल लगेगा। फैक्ट नंबर एट, आपने बहुत सारे प्रोडक्ट में मेड इन इंडिया को तो लिखा हुआ जरूर देखा होगा। इस तरह की मेड इन इंडिया और अपने देश की नाम लिखने की शुरुआत यू के से शुरू हुई थी। उस समय जो ट्रेडमार्क थी वो थी मेड इन जर्मनी। आज ये मेड इन चाइना बहुत बड़ा ट्रेडमार्क बन चुका है। उस समय मेड इन जर्मनी थी। मेड इन जर्मनी को बहुत ही स्ट्रॉन्ग ट्रेडमार्क कहा जाता था। फैक्ट नंबर नाइन, अगर कोई व्यक्ति कम सोता है तो उस व्यक्ति के झूठ बोलने और चीट करने के चांस बढ़ जाते हैं। ज़्यादातर केस में यही देखा गया है कि जो व्यक्ति कम सोता है वो झूठ और चीट ज़्यादा बोलता है। फैक्ट नंबर टेन, इस तोते को एक रीजन से जू से निकाल दिया गया। यूनाइटेड किंगडम के एक जू में बहुत ही फेमस पैरोट था जिसे कई लोग देखने आते थे। पैरोट जो भी लोग बोलते उसे बाद में याद करके रिपीट करता था और कई लोग इसके पास आकर गाली भी देते थे और इस बात को इस पैरोट ने रट लिया और जब भी कोई आता तो यह पैरोट इंग्लिश में गालियाँ देता, इसलिए इस पैरोट को जू से निकाल दिया गया। फैक्ट नंबर एट, आपको आपके मम्मी पापा जरूर बोले होंगे कि बारिश में नहीं भीगना चाहिए वरना जुकाम हो जाएगा। जुकाम जो होता है वो वायरस के चलते होता है और गीले बाल और वायरस का कोई लेना देना नहीं होता। और गीले बाल रखने से आपको जुकाम नहीं होता, पर गीले बाल रखने से आपको ठंड जरूर लग सकती है।
क्योंकि गीला बाल रखने से आपका स्केलेटन ठंडी होती है और आपकी पूरी बॉडी को ठंड लग सकती है, इसलिए बारिश में भीगने से जुकाम नहीं होता।